कि नमस्का स्वागत है आपका अभी सिंधी पेशकर्स खास मुलाता है यंग जंदेशन की हम बात करते हैं हम भारत के विकास के बात करते हैं लेकिन कहीं ना कि इसमें हमें बहुत सारी अड़्चने वह अड़्चने क्या है अगर मैं यूथ के पॉर्ट अभी से अगरती हूं एक बड़ा मुद्दा है एक पड़लीक तो जाते हैं पड़लीक के बार एक बड़ा चैलेंज होता है कि काम करें नौकरी करें प्रिजनस करे गाइप करें इन सारे सवालों के जवाब अगर हमें किसी एकस्पर्ट से मिले तो उसके जवाब सटिक भी होते हैं और हमारे सवालों के जवाब देने के लिए हमारे वीज बादर करता हूं तर आपका बहुत साधार है जैसे किसर में बात शुर्वाद की तिक यूथ इंप्लमेंट यूथ इंप्लमेंट एक चैलेंज है, क्या आप सच में इसको चैलेंज बानते हैं? Absolutely, it is a challenge and बहुत अच्छा चैलेंज है और लोगों के लिए चैलेंज एकसेप्ट करके उसको successful बनना बहुत जरूरी है और ये challenge इसलिए challenge है कि life है, life को challenge करके एकसेप्ट करके उसको perform करना जरूरी है, उसको action करना जरूरी है, positively सोचना जरूरी है और वो challenge को जीतना जरूरी है हर youth के लिए और हर youth में एक challenge accept करने के क्षमता होना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है जब हम पढ़ लिख जाते हैं आप एक professional academy जलाते हैं जहांपे आप चाहे वो जेन्स हो या लेडिस हो जो यूट रहते हैं पढ़ लिखने के बाद में आपके बाद में आपके बाद में रिजिस्ट्रेशन करना जितको आप कई जग विभिन जगों के आप उनको स्तुरूत जानकारी देना चाहूंगा इसके बारे में अपने ओफिस को भी 14 साल होग है टोटल और यहां पर अपने हां लाखो लोग आते हैं डॉक्टर साते हैं इंजिनियर साते हैं वकील आते हैं सीय आते हैं पीएशडी होल्डर लेक्चरर प्रिंसिपल बी एबी कॉम बीसी सभी क प्रिंकर में अपने घरी प्रोडर शैजशन पर फेंधार होगु हमुआ है इस एक यह आज प्राप कर रहे हैं अपर लोगों को सही दिशा देते हैं और सही जगा पर एपउर्चुनिटी प्रोड़ करते हैं हैं अपने बेस्ट प्लेसमेंट कशल्टनς क कर आए हैं साहime अ पर लोग काम करते हैं। कुछ साल काम करते हैं धीरोलों जाले और अजर और अपना पुरूर्ट्वीटाय दे रहते हैं। तक्रीबन पूरे भारत में हजारों क्लाइन रिड़ाहब को, मैननेफ़एक्टरिंग ling ना०िटिंगं लेकिन कही ना कही जब आपके पास में जो लोग आते हैं तो उन्हें किस जके पर इंप्लाइमेंट चाहिए या कई कई पार हमने भी देखा है कि जब आप पूछते हो कि भी क्या का आप करोगे तो यह सवाल कभी-कभी मतलब क्या यह यूथ यह डिटर्माइन ने कर भा रहा 90% यूथ आज के रहें पें कन्फूजड उनको पता ही निए एक्जेकल उनको लाइफ में करना क्या है इंजिनरिंग कर लेते हैं मेकैनिकल इलेक्टिकल सीविल जो राइटी में जाते हैं या और दुसरे कोई फिल में जाते हैं इनको मार्केटिंग करना पसंद निया उनक इनको पर्फेक्ली गाइट करता हूँ कि आपको ये फिल्ड में जाना है और वो फिल्ड में हो चाते हैं तो काफी सक्सेस्पूल बेंते हैं एग्जमपल ऐसे बहुत सारी उथ है जिनको मैंने गाइड किया है और उस फिल्ड में आज लाखोर रूपे मेहना कमा रहे हैं ऐ इसे बहुत यूथ है जिनोंने एक सिम्पल आईटिया गोलडर में जॉब किया है, बाद में डिप्लूमा किया है, बाद में बी किया है, बाद में आपिक किया है, आज वो लाख रूपर महिना कमा रहे है इसे भी बहुत यूथ मेरे पास रजिस्टर्ड है और हो आपके बास आले के बाद में उनको किसी और जगे जाना है जहां उनको इंटर्व्यू देना है और जैसा हम ने बिए देखा है कि जो एट्यूकेशन दे गिया अब आपके दौरा उनको इंटर्वी का मौका भी मिल गया लेकिन जब वो इंटर्वी के लिए जाते हैं तो कहीं इंटर्वी में सारी काभिलेत होने के बाद में बात नहीं करता है तो महां से एक निराशाय आप लगने के उबीद हो सकती है तो यह इंप्रूमेंट टेक्निक भी आपड़ाते हैं बिलकुल अपने केंडिडेट्स में कॉन्फिडेंस की बहुत कम है अपने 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 जब सर्षाइब अपने अपने इंप्रेशन श्राइब फ़ई आपने के लगने के लिए तो वह प्रण जादा है चुल्द शुकॉट्स में ने तो और इंडेस्ट्री का इंट्रचन इंटर्स अपर्याइट नहीं इसलिए बेरोजगरीज जादा है जो इंस्टिडवीट स फेक्टरी से जो बच्चे निकलते हैं, उनको किता भी ग्यान है, वो भी अप्रोप्राइट नहीं है, वो एक नॉमिनल इंजिनेर बनते हैं, लिकिन जो इंडस्टी के लिए जो टेक्निकल अबिलिटी जो एक्सपेक्टेड है, एक्चुल जो एक्जिकुशन चाहिए, उनके इंडस्टी में इंडस्टी में इंडस्टी में जो टेक्निकल अबिलिटी लगती है, और डेवलप करने में फोकॉस रखे, और इसके लिए मेरे ख्याल से बहुत सारे रिसोर्स अवेलेबल हैं, यूट्यूब पर ऑनलाइन एजुकेशन आप कर सकते हैं, एडवांस टेक्न आपके पास में जो यूट आता है वो विविक फिल्ड से आता है तो कहीना कई इस आमुलागर बदल की आप धारना रखते हैं कि अपने एजुकेशन सिस्टम को कहीना कई बदलना चाहिए एपसुलोटली एवरी कॉलेज इस देर है कोई भी कॉलेज रहे उन्होंने एडवां उनके अंदर Employment और Self Employment की Capability बढ़ाने के लिए इवेंट्स करना चाहिए डिपार्टमेंट होता है लेकिन वो डिपार्टमेंट एग्जिगूइट नहीं कर पाता इसलिए बेरोज़गरी ज्यादा है एक्च्वल में स्टुडेंट को यूथ को प्रॉपर गाइडस नहीं म समझ में एगा कि मार्केट में क्या चल रहा है और वो कहा पर है तो जाकि अपनी बढ़ाएगा टेकनिकल कॉंपिटनसी बढ़ाएगा अच्छे से इंटो देगा और रोजगर पाफ्त गरेगा एक यूथ को एक नोगरी लगती है तो उसका पुरा फैमिली हैपी होता है तो बहुत इंपोर्टेंट में सवाल आप से पूछ रहा हूं यह मांसिक तो पर एक साइकलोजिक प्रस्चोन आपके लिए जब हम मल्टिपल जगे पे जाएंगे तो कहीं बार हमको रिजेक्शन का सामना करना पड़ेगा तो रिजेक्शन हैं मांसिक तो पर यह बहुत बड़ बहुत नहीं होना चेह लेकिन फ्रस्टेट होती है जो अलमस्ट लोग तो क्या करते हैं लोग एक ड्रग के पास आईए हम आपको री इनर्जी देंगे री इनर्जी इनर्जी टेंगे इन्सपिरिशन देंगे पॉजिटीव आटिटरीट डेवलब करेंगे जो आदमी पर तो success मिलेगा, आपने हिम्मत नहीं हारना चाहिए, never give up, तो एक abilities develop करके फिर से और try करना चाहिए, ऐसे बहुत लोग है जो सो बार fail हो के हजार बार fail हो के success मिलता है, success मिलना ही है, जो youth का जन्म हुआ है, सक्सेस मिलने के लिए हुआ है, ऐसा मैं सोचता हूँ, हिम्मत नहीं हुरते हुए, positive videos देखके, positive inspirational, motivational YouTube पे videos देखके, अच्छे लोगों के संगत में रहे के, और अपने माबापको नमस्कार करके, अपने माबापको सुन के, निगेटिव लोगों से दूर रहे के, हमर जैसे motivator के पास, अगर आते हैं, और नए से प्रयास करते हैं, तो definitely 200% आपको success मिलेगा ही मिलेगा. राओ जी, एक तो बात होगी, employment के, जहां हम लोगों के opportunities प्रदाते हैं, जहां उनको नहीं प्रेंटिश हैंगे, और कुछ यूथ आपके पास पर ऐसे भी आते होंगे, या आप as a service provider, आप क्या समिख्थी किस यूथ ने एक self-employment भी होना चाहिए, कुद की business के लिए आप क्या एंग करेंगे? Absolutely, start-up यूथ को करना बहुत अच्छी ज़रूरत है, हर लोग नौकरी करेंगे, हर आदमी तरे नौकरी करेंगा, तो देने वाला ने रहेगा, तो देने वाला भी बनना चाहिए, उसके लंदर के entrepreneurship, catablet, उसके लंदर develop करना ज़रूरी है, गुवर्मेंट स्कीम स्पोर्ट है जहां गुवर्मेंट, महरास्ट गुवर्मेंट या सेंट्रल गुवर्मेंट स्टाट अप के लिए बहुत पुरूस्थान देता है, लोगों को पता ही नहीं है, तो युद्योग केंद्र जो है, वहाँ पे चाकि information लेना चाहिए, MCED से contact करना चाहिए, गुवर्मेंट स्की पाके knowledge ले सकते हैं, एक अच्छा project स्टाट कर सकते हैं, कोई भी project स्टाट करें, चाहिए की दुकान से लेके या कोई भी business स्टाट कर सकते हैं, पर उसके अंदर जजबा जानना ज़रूरी है, मेरे हिसाब से जजबा बहुत कम लोगों में होता है, वो पहचान के उसको project करन करना जरूर है, वो आग लगनी चाहिए उसके लिए रहूल हडे सर जैसे mentor का होना बहुत ज़रूरी है, तो बसको ही अपना सवगाद की है, एक मेरा अपना परस्नल सावाद है, इतना मैं आपको जातना हूँ को आपके hobby में से एक hobby है, politics, और आपने politics में भी अपना हाथ करीर कर सकते हैं, बहुत अच्छा कर सकते हैं, बहुत अच्छा politics में और देश को अभी politics में, देश के politics में यूत की जरूरत है, आप कोई भी पक्षे को पगड़ ली जिएगा, BJP से लेके kongress देलेके कोई भी पक्षा तक, उनको यूत की जरूरत है, यूत ने समाज के लि जो भी पॉलिटिकल पार्टी जो आपको अप्रोच करें और आपको टिकेट दे और आप चुन के अहमेले बने एंपी बने या कुछ भी बने मंत्री बने जरूरी है कि पॉलिटिक्स में अच्छा करियर बन सकता है और इस गुट चॉइस फोर करियर फॉर डेवलोप्मेंट देवलोप्मेंट उसे पॉलिटिकल तो चलते चलते में आपको यही चुप यूथ जो है जो एक अच्छे बेहतर बारत की तरफ और हम आज जिस जगह बैटे हुए है तो भारत भी एक साइंस के च्छेतर में बहुत अच्छी प्रविपी करता है चांद्रय क्री ने अपना मिशन पुआतिया है और आज ही जो है आधित अलवन का भी प्रतारान बहुत सब्सक्राइब हुआ है तो ऐसे पारशुगों में आप यूथ को आगे बढ़ने के लिए किस तरह से पॉसाइब करेंगे पढ़े आगे बढ़े नॉलेज एक्वायर करें और जिंदगी में काम होने के लिए मिला एक ही बार अपने को जिंदगी मिली है वो सिर्फ कामियाब होने के लिए मिली है और आपके माबापको हैपी करने के लिए मेरी सब व्यूत को और पुरे देश-वासियों को आपके प्लैटफॉर्म के जरी हर दिक शुपकामना है आज से नई जिंदगी शुरू करते हुए काम्याब होने के लिए आगे बढ़ने के लिए सतत निरंतर प्रयास करते रही है। खुरू करते हुए और रहुड लगे चिपो हुए रहुडा हुए. झाक रहुडा हुडा हुएर। Thank you so much.